आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, एक प्रश्न है हमारे पास कि पाँच किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु को खुरदरी क्षैतिज सतह पर रखा जाता है। यदि स्थैतिक व गतिक घर्षण गुणांक जीरो दशमलव पाँच व जीरो दशमलव चार हो तो घर्षण बल का मान ज्ञात कीजिए, जबकि वस्तु पर आरोपित बाह्य क्षैतिज बल पंद्रह न्यूटन है, दूसरे में हमारे पास पच्चीस न्यूटन है, तीसरे में हमारे पास पैंतीस न्यूटन है। मान लीजिए हमारे पास एक ये ब्लॉक है जो कि पाँच किलोग्राम का है, ये किसी खुरदरी सतह पर रखा गया है। मान लीजिए हमारे पास ये कोई खुरदरी सतह है, ये हमारे पास सतह जिस पर ये रखा गया है। अब प्रश्न के अनुसार जो इनके बीच में जो घर्षण गुणांक है हमारे पास म्यू, एक तो हमारे पास म्यू एस है, जो घर्षण गुणांक है वो हमारे पास उसका मान वो हमारे पास है जीरो दशमलव पाँच, ये हमारे पास क्या है स्थैतिक घर्षण गुणांक, और जो हमारे पास गतिक घर्षण गुणांक है वो हमारे पास है जीरो दशमलव चार, ये है। तो घर्षण बल का मुझे मान ज्ञात करना है, घर्षण बल का मान क्या होगा। तो इस पर लगने वाला मान लीजिए हमारे पास पहले केस में हमारे पास क्या है, इस पर लगने वाला जो बल है एफ वो हमारे पास है पंद्रह न्यूटन। तो घर्षण बल इसके इससे हमेशा विपरीत दिशा में लगेगा। तो यहाँ से अब हम बात करेंगे जो हमारे पास पहले केस में, अब इस वस्तु का जो भार होगा वो ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर होगा, जो किसके बराबर होगा एम जी के। ऊर्ध्वाधर भार हमारे पास एम जी होगा और हमारे पास यहाँ पे आएगी आर, आर हमारे पास क्या होगी यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन। अब हम, हम जानते हैं कि जो हमारे पास इसमें लगने वाला जो बल होगा एफ क्या होगा हमारे पास म्यू आर, आर हमारे पास किसके बराबर है एम जी के, तो ये हो जाएगा हमारे पास म्यू एम जी, एफ का मान आ जाएगा हमारे पास म्यू एम जी के बराबर। तो पहले केस में जब हमारे पास बल, पहले केस में हमारे पास जो घर्षण बल होगा म्यू का मान कितना है जीरो दशमलव पाँच और एम हमारे पास है पाँच और जी हमारे पास है दस। तो यहाँ से इसको हल किया तो हमने पाया यह आएगा हमारे पास पच्चीस न्यूटन। अब पहले केस में बल कितना लगा है इसका, जो क्षैतिज में पहले केस में पंद्रह न्यूटन बल लगा है। अगर पंद्रह न्यूटन बल लगा है लेकिन यहाँ पे हमारे पास क्या है एफ एस का मान है वो अधिक हो गया, इस पे लगाया गया बल जो कितना है पंद्रह न्यूटन। इसका मतलब हमारे पास जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, जो घर्षण बल है, वो हमारे पास क्या होगा कि वो इसको पर्याप्त होगा इसके मोशन को रोकने के लिए, इसकी गति को रोकने के लिए। इसलिए हमारे पास वो खुद को एडजस्ट कर लेगा, क्योंकि हमें पता है ये सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है जो हमारे पास घर्षण बल होता है। तो इसका मान कितना है, इसका मान हमारे पास पच्चीस न्यूटन आया है, लेकिन हम इसके अकॉर्डिंग क्योंकि बैलेंस हो गया तो हमारे पास यहाँ से जो एफ एस का मान आएगा वो आ जाएगा हमारे पास पंद्रह न्यूटन। ये आ गया हमारे पास पंद्रह न्यूटन। दूसरे केस में हमारे पास बल कितना है पच्चीस न्यूटन, तो ये पच्चीस न्यूटन और जो हमने ज्ञात किया वो भी हमारे पास क्या है पच्चीस न्यूटन। तो दूसरे केस में ये हमारे पास पहले केस में है, दूसरे केस में भी इस पर लगने वाला जो घर्षणीय बल होगा एफ़ एस उसका मान हमारे पास आएगा 25 न्यूटन, जो कि हमने अभी ज्ञात किया है। तीसरे केस में हम, हमारे पास जो मान है वो अधिक है मतलब जो इस पे लगाया गया बल है हमारे पास वो 35 न्यूटन जो हमारे पास क्या है, अधिक है। तो इसलिए हमारे पास जो बॉडी है वो मूव करेगी kinetic friction act as a body. So कहने का मतलब हमारे पास ये है कि इस केस में जो फ्रिक्शनल फोर्स, अगर इसकी वजह से जो बॉडी है वो गति करना शुरू कर देगी, अगर वो गति करना शुरू कर देगी तो इसमें हमारे पास जो गुणांक होगा हम उसमें म्यू के गुणांक को प्रयोग में लाएँगे। तो म्यू के हमारे पास कितना है, ज़ीरो दशमलव चार। अब हम इसमें म्यू के को प्रयोग में लेके आएँगे तो यहाँ से हमारे पास जो तीसरा ऑप्शन इसका आएगा वो हो जाएगा हमारे पास एफ म्यू के एम जी। तो म्यू के हमारे पास कितना है, ज़ीरो दशमलव चार, एम हमारे पास है पाँच, जी हमारे पास है दस। तो यहाँ से मान आएगा हमारे पास बीस न्यूटन, तो ये बल आ जाएगा बीस न्यूटन। तो इस प्रकार से हमारे पास पहला आया है पंद्रह न्यूटन, दूसरा हमारे पास है पच्चीस न्यूटन, तीसरा हमारे पास है बीस न्यूटन। तो ये तीन ऑप्शन, तीन हमारे पास इसके उत्तर थे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।